हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम बात करेंगे दो सेक्टर बाय साइड में और दो सेक्टर सेल साइड में और उनके स्टॉक्स भी, और साथ में Nifty bank Nifty का। उससे पहले आप यहाँ पे देखिए कि डाटा एफ I D I का आज दोनों नेट सेलर में है, बट कोई बड़ी ज़्यादा अमाउंट नहीं है। दोनों डी आई की बात करें तो माइनस एट हंड्रेड करोड़ और एफ I six hundred crore. तो इसलिए हमें देखने को मिल रहा है कि यह थोड़ा करेक्शन था और कुछ F N O stocks morning के मूव के बाद साइडवेज थे, फिर बाद में मूव आया, तो कोई आ, इतना वन साइडेड मूव नहीं आया, साइडवेज ज़्यादा स्टॉक साइडवेज थे। वो इसी की रीजन थे कि एक तरफा ना ज़्यादा बाइंग थी ना सेलिंग थी। तो अब बात करते हैं हम पहले Nifty का चार्ट। कल Nifty में वीकली ऑप्शन की एक्सपायरी है, तो आज चार्ट Nifty का काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो ये ट्रेंड लाइन ब्रेक ब्रेकडाउन होने के बाद जैसे हम कल डिस्कस किया था, उसके बाद एक यहाँ पे शार्प आया मूव डाउन साइड में, बट जैसे ये जो यस्टरडे का लो था उसके पास सपोर्ट ले रहा बार बार थोड़ा ऊपर 21,600 नीचे 21,500। तो यहाँ पर भी देखिए ये ट्रैप कर रहा था, जैसे ब्रेकडाउन दिया फिर उसके बाद धीरे धीरे ऊपर, तो ये 500 और 600 के बीच में ही Nifty का मूव रहा। और इसको समझने के लिए अगर हम ऑप्शन डाटा देखते हैं तो यहाँ पे देखिए कि पीसीआर अभी 0.60 है, तो कल हो सकता है कि अगर एक और थोड़ी करेक्शन आती है, फर्स्ट हाफ डाउन मूव रहता है तो सेकंड हाफ में अप साइड मूव आ सकता है। और चेंज होना भी देखते हैं तो ये 21,500 और 21,600 के आप आज काफ़ी कोल्ड राइटिंग हुई, तो इसलिए ये 21,600 के ऊपर अगर सस्टेन हो रहता है कल तो इसमें अपसाइड मूव जाएगा 21,700 तक और देन 750 तक। और यहीं से अगर हम नीचे खुलते हैं 500 के नीचे जाते हैं तब और हमें 50-100 पॉइंट का करेक्शन देखने को मिल सकता है। तो इसलिए स्मॉल एसएल के साथ करें। और आज अगर देखते हैं तो आज क्योंकि साइडवेज था इसलिए पुट ऑप्शन में भी कोई ज़्यादा बड़ा मूव नहीं आया। अगर bank Nifty का चार्ट डिस्कस करें तो bank Nifty में जैसे कल डिस्कस किया था कि पीसीआर काफ़ी ओवरसोल्ड है, तो एक बाउंस आएगा नीचे से ही। तो नीचे से ही देखिए धीरे धीरे प्राइस गया, थोड़ा नीचे आया, फिर धीरे धीरे। तो आज मैंने जैसे आपको ये पब्लिक टेलीग्राम चैनल पर भी आपको डाल दिया था ये सन फोर्टी सेवन सेवन हंड्रेड का सीई, तो ये 30 से लेकर 75 गया, उतना बड़ा मूव नहीं गया, 40-50 पॉइंट में आए, कोई जितना एक्सपेक्ट था उतना मूव नहीं है, बिकॉज क्योंकि बड़ा मूव तब आता अगर ये आज के डे हाई को क्रॉस कर देता, लेकिन इसने आप देख रहे हो कि यहाँ पर ये बार बार डे हाई के पास रेजिस्टेंस ले रहा था। तो कल अगर ये bank Nifty फ्लैट ओपन होता है और ये आज का हाई क्रॉस करता है तब इसमें अपसाइड मूव आ सकता है। नेक्स्ट टारगेट रहने चाहिए 48,200 और फिर इसके ऊपर 48,400। लेकिन अगर ये ब्रेक कर जाता है 47,500 के नीचे अगर सस्टेन रहता है कंटिन्यू, तो आप इसको सेल ऑन राइज करके चल सकते हो। बट मुझे लग रहा है कि कल शायद एक अपसाइड मूव भी आएगा सेकंड हाफ में। आ, वो क्यों लग रहा है, अब हम बात करते हैं।
हमारा पहला सेक्टर। तो यहीं से पहला सेक्टर निकल के आ रहा है, आप देखते हो। तो बैंकिंग का ही हम पहला सेक्टर लेते हैं, Nifty private bank. Nifty private bank में देखिए कि ये यहाँ पर आप देख रहे हो कि यहाँ पर एक अच्छा सपोर्ट लेवल है। ये मैं इंडेक्स का चार्ट दिखा रहा हूँ ट्वेंटी फोर फोर हंड्रेड के पास, और वहीं से प्राइवेट का ये इंडेक्स में देखिए एक रेड में हैमर बना है। तो इसमें कल अगर ये इसका आज का हाई क्रॉस करता है तो अच्छा मोमेंटम रह सकता है। इसमें आप देख सकते हो बाइंग साइड में कौन से स्टॉक आ सकते हैं, जैसे कोटक बैंक में देखिए नीचे से हैमर बन गया यहाँ पर, तो आज का जो इसका लो है उस लो के साथ आप इसमें बाई कर सकते हो। और दूसरा सेक्टर है एक्सिस, इसका एक्सिस बैंक। तो एक्सिस बैंक भी देखिए यहाँ पे सपोर्ट ले रहा बार बार वन जीरो सेवन फाइव पर, तो यहीं से ये देखिए वापस प्राइस रिवर्स कर रहा है, धीरे धीरे प्राइस नीचे आया। और आ, कल भी देखते हो तो इसमें यस्टरडे भी नीचे से बाइंग आई और आज भी। तो एक्सिस बैंक पर नजर रखिए, इसमें एक मूव आ सकता है अपसाइड में, इसमें टारगेट रहने चाहिए। ये देखिए वन ट्रिपल वन जीरो का, और देन फिर ये जो हाई था इसके आसपास। आ, बाकी दूसरा जो स्टॉक्स है जैसे H D F C bank, वहाँ पर बाइंग ना करें, वहाँ पे थोड़ा सा वेट एंड वॉच करें, क्योंकि उसमें थोड़ा सा अभी आ, लग रहा है कि ये प्राइस अगर ब्रेक करता है वन सिक्स सिक्स फाइव तो इस तरह तो ये और प्राइस नीचे जा सकता है। तो इसीलिए आप देख रहे हो कि bank nifty का आज ज़्यादा बड़ा मूव नहीं आया, क्योंकि कुछ स्टॉक्स अप थे कुछ नीचे थे, तो वहाँ पर पूरा इंडेक्स को मैनेज किया जा रहा था कि ना तो ज़्यादा ऊपर ना ज़्यादा नीचे, क्योंकि जो राइटर होते हैं उन्होंने दोनों साइड में ही अपना प्रॉफिट पुट और कॉल राइटिंग दोनों में प्रॉफिट करना होता है। तो ये nifty और bank nifty का अपडेट था। तो लेवल टू लेवल आप ट्रेड कर सकते हो स्मॉल एस एल के साथ। अब बात करते हैं कौन से और सेक्टर हैं, जैसे प्राइवेट बैंक मैंने हमने डिस्कस कर लिया। अब बात करते हैं नेक्स्ट सेक्टर की। नेक्स्ट सेक्टर आप देखिए कि nifty फार्मा को आप देखिए बाइंग साइड में, nifty फार्मा में कंटिन्यू देखिए प्राइस अपसाइड जाता है, तो इसमें अच्छे अच्छे स्टॉक्स निकाल सकते हो, थोड़ा सा डिप में मिले तो वहां पर भी आप कर सकते हो। लेकिन अब बात करें तो बाइंग साइड में आपने देखना है कल के लिए प्राइवेट बैंक और फार्मा। और अब बात करते हैं सेल्स साइड में, तो सेल साइड का चार्ट आप देखिए काफ़ी इंटरेस्टिंग है। Nifty मेटल, Nifty मेटल में देखिए यहाँ से ये एक फास्ट डाउन मूव आया था, उसके बाद धीरे धीरे प्राइस स्मॉल स्मॉल कैंडल बनती गई। लेकिन अगर कल की डेट में ये इंडेक्स सेवन एट फाइव जीरो के नीचे कंटिन्यू सस्टेन रहता है तो मेटल के स्टॉक्स में आप एक बार देख सकते हो कि यहाँ पर सेलिंग हमें देखने को मिल सकती है। लाइक हिंदाल्को, ये हिंदाल्को का चार्ट है आप देख रहे हो, और आप देख सकते हो इसी सेक्टर में से जेएसडब्ल्यू स्टील।
तो ये आप देख सकते हो, जो भी आप करते हो तो अपना risk reward proper stop loss के साथ ट्रेड कीजिए। और ये टाटा स्टील, तो ये थोड़े और करेक्शन आ सकते हैं, फिर दोबारा आप नीचे से डिप में हम फिर बाई का प्लान करेंगे। तो अभी मेटल्स में करेक्शन आ सकता है, कल के दिन एक दो दिन और देखने को मिल सकता है। और एक और सेक्टर है जिसमें और करेक्शन आ सकता है, वो है nifty IT. तो nifty IT का भी देखिए पूरा भी इसका एक सपोर्ट लेवल है जहाँ पे अभी ये क्लोज हुआ है। तो आज का अगर ले लो क्रॉस करता है तो nifty IT के स्टॉक्स में हमें और भी करेक्शन देखने को मिल सकती है। और देखिए जब इसका रीजन क्या होता है कि फॉर एग्जांपल जैसे ये इन्फोसिस देखिए या आप दूसरे IT stocks भी डिस्कस करते हैं कि जब नीचे के लेवल पर यही स्टॉक्स कोई इनको रिकमेंड नहीं करता, हर कोई कहता है कि ये और नीचे जाएंगे, लेकिन जब स्टॉक्स ऊपर आ जाते हैं तब सारे एनालिस्ट, टीवी एनालिस्ट सब बाइंग में आ जाते हैं कि ये 2024 में चलेंगे या फिर रोक बनेंगे। तो रोकिंग बनेंगे, बट आपको सही अगर आप बाइंग साइड में है, लॉन्ग टर्म में लेने हैं तो नीचे जितना आप लोगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। तो अभी इनमें और थोड़ा करेक्शन देखने को मिल सकता है IT stocks में, क्योंकि जब हर कोई किसी एक पर्टिकुलर स्टॉक्स पे हर कोई बुलिश हो जाता है तब उसमें करेक्शन आ जाती है। लेकिन और वहीं पे अगर हर कोई एक ही स्टॉक्स में बेरिश हो जाता है तो वहाँ पर फिर अपसाइड मूव आ जाता है। तो कई बार आपने नोट किया होगा, इस चीज़ को जरूर ध्यान रखना। तो इसमें थोड़ा और करेक्शन आ जाता है, अगर आज का लो ब्रेक करता है इन्फोसिस में तो ये और यहाँ पे 30-40 पॉइंट और नीचे जा सकता है। नीचे स्पॉट है इसका 1440, वहाँ पर फिर आपको ये अच्छा बाइंग बन सकता है इसमें, क्योंकि इसमें जो ये सपोर्ट लेवल था आज का वन, वन फाइव वन फाइव, तो इसके नीचे आज सीधा ये गैप डाउन हुआ और प्राइस नीचे चला गया। और IT stocks में आप देख सकते हो जैसे टीसीएस है, तो ये टीसीएस भी देखिए यहाँ पर, तो इसमें भी ये आज सपोर्ट लेवल ब्रेक किया है, तो ये थोड़ा और अभी 3690 का प्राइस है, तो आज का लो क्रॉस करता है तो और ये आ सकता है 3550। तो यहाँ इस, इसमें भी 200-300 पॉइंट और नीचे फॉल आ सकता है। और IT stocks में अगर बात करें तो विप्रो तो आपको याद होगा मैंने नीचे के लेवल से आपको रिकमेंड किया था 400 से, बट अब इसमें दोबारा बाइंग कहाँ बन सकती है, ये 450 के आसपास, तो 450-30 के आसपास इसमें दोबारा बाइंग बन सकती है। तो आप विप्रो को फिर उस टाइम अगर बाई करना है, अभी इसको थोड़ा सेल ऑन राइज करके चल सकते हो। तो आज हमने डिस्कस कर लिया यही दो बाइंग साइड में, दो सेल साइड में सेक्टर, उनके स्टॉक्स। और ये देखिए हमारा जो टेलीग्राम चैनल है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और कमेंट में पिन किया होता है, लिंक पर क्लिक करके ही ज्वाइन करें, फेक चैनल पे ज्वाइन मत हो जाना।
तो आज की वीडियो में देखिए इतना ही कि आप दो सेक्टर में बाइंग करके चलिए और दो सेक्टर में सेल करके चलिए कल के लिए या एक दो दिन के लिए। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कोई आपका सजेशन हो, किसी स्टॉक्स पर कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।